और अब बाद तुर्किया और सीरिया में आई विनाश्कारी भुकम की दोनों देशों में भानक भुकम से मरने वालों का आंकडा लगातार बढ़ता जा रहा है अब तक पांठ जाद से जादा लोगों के मौत की ख़बर है हजारों लोग अभी भी लापता हैं आज भी तुर्किये और सीरिया में दो जटके महसूस किये गए रेटर स्केल पर इनकी तीवरता पांठ जाद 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 नुकसान कल 7.8 तीवरता के भुकम से मची तुर्की की मदद के लिए भारा समित पूरी दुनिया ने अपना हाथ आगे बढ़ाया है भारत ने भुकम राहसामगरी की पहरी खेब भेज़ दी है इंडियन एरफोर्स का C-17 विमान दो एंडिया आरफ टीमो डॉक्टरों और रहसामगरी के साथ वहाँ पहुँच चुका है दूसरा विमान भी रवाना हो चुका है वहीं पियम मोदी ने भी तुर्किये के हालात पर चिंता जाहिर की बीजेपी संसदिय दल की बैठक में पियम मोदी ने तुर्किये में आए भुकम को लेकर काफी भावक नजराए और इमोस्नल नजराए पियम ने कहा कि 2001 में भुज में आए भुकम को उन्होंने याद किया और पियम ने कहा कि जिस तरह से तुर्किये जिस हाला से गुज़ा रहा है मैं उसे समझ सकता हूँ 2001 में भुज में जब भुकाम पाया था तब मैं मुख्यमंतिर था और मुझे पता है कि rescue operation में क्या दिक्कत आई थी